हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि एकादशी क्यों करना चाहिए, क्यों फॉलो करना चाहिए, इसका क्या इम्पोर्टेंस है, और ख़ास करके एकादशी में हर आ, पक्ष में, या जैसे अपना कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष जो है, या हर पंद्रह दिन में एक बार क्यों आते हैं और इसमें क्या बेनिफिट्स मिलेगा, स्पिरिचुअल मटेरियल जो भी है। सो, हम देख सकते हैं कि एकादशी एक सुंदर कहानी है, पद्मा पुराण में आता है कि एक बार भगवान श्री विष्णु एक असुर के साथ युद्ध कर रहे थे, मुरा, ये असुर जो है जिसमें भगवान का नाम है मुरारी प्रसिद्ध होते हैं। सो, भगवान मुरा डीमन के साथ, मुरा असुर के साथ झगड़ा कर रहे थे, तो बीच में भगवान बोरिंग लगते हैं। <laughs> देखो, तो भगवान बोरिंग लगने से भगवान सोचा अरे चलो अभी सो जाएंगे। ये तो बहुत आश्चर्य चीज़ है और साथ साथ में एक अपमान चीज़ है वो अपना असुर को, क्योंकि युद्ध करते समय लोग बोरिंग कहाँ लगते हैं, तो भगवान जाके सो जाएंगे एक गुफा में। तो उसमें मुरा असुर जो है वो बहुत बुरा लगता है, क्या यार। तो उन्होंने तुरंत वो गुफा के अंदर पीछे पीछे भगवान के पीछे पीछे दौड़ रहे और गुफे के अंदर प्रवेश होंगे और देखा भगवान सो रहे, तो गुस्सा होंगे, क्या कैसे है भगवान। तो भगवान का शरीर से उस टाइम में एक सुंदर देवी प्रकट हुए, और देवी प्रकट हुए, उसके पास आठ अष्टभुज हैं, तो वो देवी मुरा असुर को जो मार दिया। उसके बाद में भगवान उठा, भगवान देखा अरे देवी कौन है तू? तो देवी बोला भगवान मैं आपका शक्ति हूँ, कृपा कीजिए मुझे स्थान दे दो। तो भगवान इसका नाम जो है और स्थान दिया क्या, एकादशी, एकदश ग्यारह मतलब। सो हर ग्यारहवा दिन में ये एकादशी आता है। सो फिर भगवान ने उसको वरदान दिया कि जो जो लोग आपको पालन कर रहे, फॉलो कर रहे, पूजा करते, रेस्पेक्ट करते हैं, तो जैसा आपने ये मुरा असुर को मार दिया, वैसे उसका हृदय के अंदर जितना भी गंदगी चीज़ और बैड चीज़, जो बैड थॉट्स, बैड हैबिट, वो सारे चीज़ धीरे धीरे क्षीण नष्ट हो जाते हैं। तो यही पद्म पुराण का स्टोरी है। और साथ साथ में हमने देखा श्रीमन चैतन्य महाप्रभु भी, जब भी चैतन्य महाप्रभु का लीला में बंगाल में, तो उस टाइम छोटे बच्चे के रूप में, बाल रूप में भगवान खुद उनके माता सच्ची माता को अनुरोध किया कि प्लीज़ मम्मी ये एकादशी को फॉलो कीजिए, पालन कीजिए, क्योंकि उस समय में, उस टाइम समाज में जो जो लोग विधवा है या ऐसे परिस्थिति में, वो लोग ही ये सब पूजा पाठ तपस्या कर रहे हो, बाकी लोग नहीं करते। लेकिन भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु जो है उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, ये सभी लोग को पालन करना, अगर आपको विष्णु को प्रसन्न करना, भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करना, तो एकादशी पालन कीजिए। और इसमें भी हम देख सकते हैं कि क्यों हम एकादशी फॉलो करते हैं, क्योंकि ये कहते कि माधव तिथि मतलब जिस दिन भगवान पुरुषोत्तम, भगवान श्री विष्णु, भगवान कृष्ण प्रसन्न हो जाए जल्दी से जल्दी। सो जैसे साधारण एक उदाहरण है कि अगर आपके पास आप शॉपिंग के लिए जाते हैं तो आपको शैम्पू खरीदना, तो कभी-कभी एक नॉर्मल बॉटल समझो 500 एम एल का बॉटल आता है और कभी-कभी कुछ ऐसा ऑफर्स आता है, वही 500 एम एल है लेकिन 20% ज़्यादा है, 20% एक्स्ट्रा फ्री है। तो साहजिक है कि अगर लोग देखेंगे ये बॉटल या ये बॉटल, तो सब लोग किस में आकर्षित होते हैं? जो चीज़ जो बॉटल उसका 20% एक्स्ट्रा फ्री देते हैं, क्या है कि नहीं? क्योंकि उसमें एक अट्रैक्शन फैक्टर है, कुछ फ्री मिला, कुछ बोनस मिला, हम अच्छा अच्छा लगते हैं। हाँ, जो जो जॉब कर रहे हैं उसके छः महीना में या सॉरी आई मीन दिवाली का टाइम में उनका कुछ बोनस मिलेगा, वो लोग अच्छा लगता है ये सब चीज़। तो वैसे भगवान भी हर पंद्रह दिन में, हर पक्ष में ग्यारहवा दिन जो है बोनस का दिन है। तो हर महीना में दो बार हम बोनस मिलते हैं। लोग कसरत कसरत करके, जॉब कर करके एक साल में बस एक ही बार <laughs> बोनस मिलने के लिए, और हम हर महीना में दो बार बोनस मिलते हैं। तो ये स्पिरिचुअल बोनस है। और श्रील भक्ति विनोद ठाकुर हमारा आचार्य, उन्होंने एक सुंदर वैष्णव गीत गाया था। उन्होंने जहाँ पे उन्होंने कहा कि माधव तिथि भक्ति जननी, अगर ये माधव तिथि जो है जैसे एकादशी, जन्माष्टमी, अगर ये सब चीज़ हम पालन करते, फॉलो करते, तो बहुत आसान से हमारा भक्ति जो है वो जागृत हो जाते हैं। भक्ति जननी मतलब भक्ति का माँ है वो, मतलब वो भक्ति को जन्म देते हैं। सो, इसलिए एकादशी बहुत ही इम्पोर्टेंट। अगर कोई सच सही रूप में इनको एकादशी को फॉलो फॉलो करते हैं तो निश्चित जल्दी से जल्दी वो भक्ति में, भक्ति जीवन में स्वीकार कर सकते हैं। और साथ साथ में भी हम देखा कि पद्म पुराण में बहुत सारे संवाद आते हैं, खास करके एक सेक्शन गीता सॉरी एकादशी महात्म्य कहते हैं, जहाँ युधिष्ठिर महाराज और कृष्ण का संवाद होते हैं। और हर प्रश्न उत्तर जो है बहुत सुंदर है कि युधिष्ठिर महाराज बारंबार पूछते कृष्णा को, ये एकादशी का नाम क्या है, वो एकादशी का नाम, ये एकादशी महात्म्य है। तो जिसमें हम पता चलता है कि ये एकादशी कितना पावरफुल है। वो पढ़ने से साथ साथ में कुछ कुछ मटेरियल या भौतिक वरदान भी है, बेनिफिट्स भी है, लेकिन वो सब नया लोग को अट्रैक्ट करने के लिए। भक्त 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 जो है उनके बस केवल भगवान का भक्ति चाहिए, हाँ, भगवान का कृष्ण का प्रेम चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। लेकिन भक्ति का जीवन ऐसा कि आप भक्ति भी मिलेगा और साथ साथ में बाकी चीज़ भी ऑटोमेटिकली अपने आप आएगा, बराबर? क्योंकि God does not want to see us suffer.
भगवान ऐसा नहीं कोई सैडिस्ट हैं जो हमको देखने का कि ये लोग सफ़र कर रहे हैं, नहीं। तो भगवान जो चीज़ हमको ज़रूरी है, हमारा फैमिली, पैसा, पढ़ाई, जो भी है ज़रूरी, भगवान वो भी देते हैं। लेकिन भक्त का लक्ष्य क्या, मेन गोल क्या? प्रेम। और बाकी चीज़ वो अपने आप आएगा नहीं आएगा, हमको फोकस नहीं है करते ज़्यादा। सो आजकल लोग कहते हैं कि नहीं, ये इंटरमिटेंट फास्टिंग है कि हर पंद्रह दिन में एक बार आप फास्टिंग करते हैं, ये हेल्थ के लिए एक साइंस का दृष्टि है, वैज्ञानिक लोग कहते हैं। तो ये एक मंडेन रीज़न है बताने का कि आप ऐसा करेंगे तो आप अच्छा होगा, ऐसा फॉलो करेंगे तो अच्छा होगा। तो इस रीज़न हम ज़्यादा स्वीकार नहीं करते। मेन रीज़न हम एकादशी क्यों करते हैं? भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए, क्योंकि ये भी श्री चैतन्य महाप्रभु का आदेश है। हरे कृष्णा।